हेलो एबरीबान दीवीरा क्लासिस के ओफिसियल चैनल में आपका स्वागत है आज मैं बताओंगी आपको की बंदुक का लाइसेंस कैसे बनवाए और इसके लिए कैसे अपलाई करें इससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सस्क्राइब कर लेंगे बैल आइकन को जरूर क्लि लाइसेंस हिन हिंदी हम आपको आज इस बीडियो में एक और बहुत बढ़िया ही और महत्पुन जानकारी देने वाले हैं यह जानकारी आपके लिए बहुत ही फायदेमन साबित होगी और आप इस जानकारी के बारे में जानने के लिए बहुत दिनों से कोसिस भी कर रहे हो तो आज हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से गन या बंदू का लाइसेंस बनवा सकते हैं और गन या बंदू का लाइसेंस बनवाने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है लाइसेंस बनवाने के लिए आपको क्या क्या काम करना पड़ता है इन सभी के बारे में हम नीचे आपको पूर इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे क्योंकि आज की समय में बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने पास अपनी सुरक्षा के लिए एक बंदूक रखना चाहते हैं क्योंकि कई बार उन लोगों को किसी के साथ बैर हो जाता है या लड़ाई हो जाती है जिसके कारण उनको अपनी जान का खत्रा रहता है इसलिए वे अपनी सुरक्षा के लिए अपने पास एक गन रखना चाहते हैं और आज के समय में होम गाट की जौब के लिए भी गन और बंदूक का लाइसेंस भी बहुत जरूरी होता है क्योंकि आप आपके पास गन या बंदूक का लाइसेंस है तो आप होम गाट के जौब भी बहुत आसानी से कर सकते हैं तो आपके लिए इन दोनों तरह के गन या बंदूक का लाइसेंस बहुत ही जरूरी होता है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गन का लाइसेंस कैसे बनवाते लाइसेंस बनवाने के लिए जरूरी डॉक्यूमेंट हम आपको बता देते हैं तो अगर आप किसी गन या बंदूक का लाइसेंस लेना चाहते हैं तो आपको किन-किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती है अगर आप अपने गन का लाइसेंस लेना चाहते हैं तो आपको भी बताना होगा कि आप कौन सी बंदूक लेना चाहते हैं इसके अलावा आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो भी देनी होगी इसके साथ आपको अपने वोटर आईडी और साथ-साथ पिछले तीन साल का इनकम टैक्स रिटर्न का पूरी जानकारी भी देना होगा और अपने छेत्र में दो अच्छे आदमियों के करेक्टर सर्टिपिकेट आपकी फिजिकल फिटनेस सर्टिपिकेट और आपकी पढ़ाई का सर्टिपिकेट की कौपी आपकी जन्व प्रमान पत्र की फोटो कौपी कि साथ साथ आपको यह भी बताना होगा कि आपके पास बंदूग क्या गन किस लिए रखना चाते हैं इसका कारण भी आपको बताना जरूरी है उसके लिए आपको यह साबित भी करना होगा कि आपके लिए यह बंदूग जरूरी है तो यह सभी डॉक्युमेंट आपको लाइ ठीक यार के license के लिए आप आवेदन कर सकते हैं भारत में license के लिए बनवाने के लिए आप अपलाई कर सकते भारत सरकार के नियमों के अनुसार हमारे देश में सिर्फ तीन तरह के इबंदूघ लाइसेंस बनाए जा सकते हैं थ요 उसे सोड गन हैंड़ victim के लिए स्पोर्टिंग गन ऎदमें जाते हैं जैसे एक आदमी जाद से जादा बंदूक का लाइसेंस रल रख सकता है लेकिन इन तीनों बंदूक में से आप अपने हिसाब से किसी bhi बंदूक को पने पास रक सकते हैं चाहे एंक तरह की एक तरह की थीarlo balance के आप अपने पास रख सकते हैं 3 अलग-अलग हो वह आपकी मरजी है आप कि तरह की बंदूक अपने पास रखना चाहते हैं लेकिन आप तीन से ज़्यादा बंदूक अपने पास नहीं रख सकते हैं और आपको मैं आगे की वीडियो में बताऊंगी कि उसकी लाइसेंस की फीज क्या होती है अब यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि क्य अनजान आदमी या किसे दूसरी आदमी से अपना लाइसेंस बनवाना चाहते हैं और जिससे उन्हें कई बार बहुत ज़्यादा पैसे भी देने पड़ते हैं कई बार उनके पैसे लेकर भाग जाता है तो आपको यह सब करने की जरूरत नहीं है वैसे तो बंदूक के हैंड गन और सप्पोर्टिंग गन इन तीनों के अलग अलग फीस होती हैंड गन पिश्टल रिवार्वल के लिए लाइसेंस की फीस मातर 100 रुपे जबकि आप यदि मजल लेंडिंग गन के लिए लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो आपको मातर फीस 10 रुपे देनी होगी और इस गन के अलावा रिनूवल के लिए सिर्फ 5 रुपे देने होंगे इसके अलावा आप अगर ज़्यादा जानकारी के लिए चाहते हैं तो नजदी की पुलिस स्टेशन या थाने में आप जा सकते हैं या उसकी जानकारी आप ले सकते हैं अब बंदूक लाइसेंस की ब क्लिक कर लें ताकि आपको लॉस रिलेटिन इंपॉर्टेंट वीडियो मिलती रहें मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगी कि बंदूक लाइसेंस के लिए कैसे अपलाई करना है थैंक यू